पर मौझूद हैं स्वामी सुमेदान सरसोती नजर आ रहे हैं और उनके साथ अलग लग जगों से पदा रहे हुए पिठादीश्वर संत जी हाँ सनातन की परंपरा और हमारे देश की अगर रिवाज और रवायत को देखे तो इनका भी बहुत ज़ादा महत्व हो जाता है और इनको अमंत्रित करना ये अपने आप में एक संदेश देना है कि भारत को अगर आगे लेकर जाना है तो सनातन का सम्मान करना होगा संतों को साथ लेना होगा संतों के आश्रवात की हमेशा जरुवात होती है राजस्थान सरकार की जो अब एक नई भूमी का देखने में सामने आएगी तो पिर संतों का भी उसमें महत्पूर्ण योगदान होगा उनके मारदर्शन की जरुवात होगी और उनके सम्मान को जिस तरह स यहां पर होने वाली हैं और देखिए जिसका जिक्र यहां पर हम कर रहे हैं अगर टीवी स्क्रीन पर हमारे दर्शक देखें यहां गजेंद्र सिंग शेखावत केंद्रिय मंत्री और पूर मुख्य मंत्री अशोग गहलोत की तस्वीर और कैलाज चौधरी भी वहां पर जुड़े हैं तो निरंजन जी से बात करूंगा निरंजन जी ओडियो आपका अप होगा तुझा बताईगा हम और भीमन तो कयास लगा ही रहे हैं यह क्या बात्चीत हो नहीं होगी देखिए रविंदर जी निश्चित रूप से मैं एक चीज आपको बताना चाहरा हूँ असोग गहलोत जी आज की तारिख में कांग्रेस के उन चंद नेताओं में से हैं जो आप यह मान के चलिए उस परंपरा का निर्वेहन कर रहे हैं कि चाए आप सत्ता में हो चाए आप पार्टी मतला आपका पार्टी से आपका मत भेद हो सकता है लेकिन आपका मन भेद नहीं है और आपने यह देखा होगा कि जिस तरी के से राजस्तान के अंदर पिछले एक साल से परदान मंतरी नरेंदर मोदी जी जब राजस्तान केंप करते थे राजस्तान के अंदर जब वसंद्रा राजे भी आ चुकी है यहां पर और वसंद्रा राजे भी पधार चुकी है जिए हां सभी के चेहरे खिल खिलाए हुए हैं क्योंकि आज का दिन राजस्थान के लिए बेहत खास है और वसंद्रा राजे भी यहां मंच पर विराजमान हो चुकी हैं और इस बीच के पर पहुंच चुके हैं और यहां नितिन गड़करी का जो राजस्थानी साफा और पगड़ी होती है उसके साथ स्वागत भव्वे तरीके से किया गया पुलों के बुल्दस्ते के साथ स्वागत किया गया यहां से यही मानकर चला जाए कि सीधा एरपूर्ट से अब रवाना होंगे अलबट हॉल के जो समहरोस्ते हल है क्योंकि अब जादा वक्त नहीं बचा है और बारा बज़कर दस मिनट का वो वक्त क्योंकि बारा बज़कर तीन, चारव मिनट तो ही चूक है अब अगले पांट साथ मिनट के अंदर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी यहां लेंड कर सकते हैं जैपूर के स्टेट हैंगर में और फिर वो भी सीधा रवाना हो जाएंगा है बारा बजकर तीस मिनट पर वो यहां समहर उस्थल में पहुंच जाएंगा यह आपनो राजस्तान इसे ही करते हैं और अशोग गैलोत अक्सर कहा करते थे मैं थांसों दूर नहीं जब संद्रा राजी ने शपत ली थी मुझे याद है तब भी अशोग गैलोत वहां पर पहुंचे थे और आज जब भजनलाल शर्मा बारतिय जनरता पार्टी के मुख्य मंत्री अशोग गैलोत उसमें शिर्कत करेंगी और कौन से कॉंग्रेस यहाँ पर आएंगे अच्छा रौशन ता रुक करते हैं स्टेट हैंगर पर मौझूद हैं क्योंकि प्रदान मंत्री कुछी देर बाद यहाँ पर पहुंचने वाज़ा है